Hi and welcome to the High Priestess Tarot. आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है एंड वेलकम बैक जो लोग ऑलरेडी सब्सक्राइब्ड हो। सो, आज हम लोग देखेंगे आपका 11th February 2022 के dailymessages क्या है, गाइडेंस क्या है, um, क्या जान सकते हैं, आपके लिए क्या जानना इम्पोर्टेंट है। ये रीडिंग कोई भी देख सकता है, यहाँ पे जोडियाक साइंस वगैरह इम्पोर्टेंट नहीं है। जो भी मैसेज आपसे रेजोनेट कर रहा हो वो मैसेज जानना आपके लिए है। सो स्टार्टिंग ऑफ हमारे पास है the justice energy, eight of cups energy. I see आज काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट है आपके रास्ते में। यस, बहुत लोग ट्रैवल कर रहे हो या ट्रैवलिंग का प्लान्स बना रहे हो आप। आई ऑल्सो सी आज कोई आ सकता है आपको विजिट करने या आप कहीं जा रहे हो किसी को विजिट करने। आई सी um, कुछ लोगों के लिए आज आपका किसी लीब्रा के साथ कुछ झगड़ा या मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकता है, या फिर मे बी किसी लीब्रा के साथ आपका कोई ईगो सिचुएशन चल रहा है दैट ये लीब्रा पर्सन बहुत ही ज़्यादा लीब्रा या फिर पाइसीज या स्कॉर्पियो, um, ये तीनों में से आई फील दैट आपको महसूस हो सकता है दैट बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट है, बहुत ज़्यादा इशू है आपका इस पर्सन के साथ। मे बी ये लीब्रा पर्सन, पाइसीज या स्कॉर्पियो पर्सन आपकी बात नहीं मान रहे या आपको यू नो आपके बारे में कुछ पॉलिटिक्स कर रहे हैं या um, ये कंटिन्यूसली आपको परेशान कर रहे हैं बेसिकली। सो आई सी इन इन लोगों के साथ आपका थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। बाकी लोगों के लिए I see a lot of movement, travelling, किसी से मिलने जाना, कोई मिलने आ रहा है, मैसेजेस आना, मैसेजेस भेजना, a lot of that is happening आज के दिन 11 Feb. I also see here that आपके लाइफ में आज कोई है, ठीक है, कोई है जो आपको एडवाइस कर रहा है, जो आपको आ, किसी बात पे गाइडेंस देने की कोशिश कर रहे हैं, बट आप उस चीज़ को अनदेखा कर रहे हो या नज़रअंदाज कर रहे हो। आपको लग रहा है वो वो इंसान उतना इम्पोर्टेंट नहीं है या वो एडवाइस उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बट ये जो भी इंसान है आपके लाइफ में ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। um, आज आपका इंट्यूशन काफ़ी ज़्यादा हाई है। आज आपका यू नो क्राउन चक्र काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। सो जो भी आपको लग रहा है इंटुइटिवली कि ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है, जाना वो होने के चांसेस ज़्यादा है। या अगर कोई भी इंसान को देख के आपको कोई भी टाइप का फीलिंग मिले, कोई भी आपको आपका इंट्यूशन आपसे कुछ भी कहे अच्छा बुरा, उस चीज़ पे यू नो गौर करना, उस चीज़ को इग्नोर मत कर देना। आई ऑल्सो सी आपके करियर या आपके फाइनेंशियल सिचुएशन में आपको काफ़ी टाइप के हेल्प मिल रहे हैं या कुछ लोग आपको यू नो हेल्प करने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे आप इन लोगों से हेल्प मांगे हुए हो या नहीं। आई ऑल्सो सी आज आप थोड़े से बर्डन फील कर सकते हो, थोड़ा सा प्रेशर, वर्क प्रेशर, स्ट्रेस, ये जो सारी चीज़ें हैं आप uh, थोड़ा सा पहले पहले आपको फील हो सकता है जैसे ही आप दिन शुरू करो, बट धीरे धीरे आई सी हियर दैट आप काफ़ी ज़्यादा स्टेबल एंड हैप्पी फील करोगे अपने करियर या फाइनेंसेस में। आज आप काइंड ऑफ जो भी खर्चा वगैरह कर रहे हो आप बहुत ही ज़्यादा सोच समझ के कर रहे हो, बिकॉज आप फालतू खर्चा नहीं करना चाहते हो। कुछ लोग यहाँ पे सेविंग्स कर रहे हो, कुछ लोग इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हो। सो आई थिंक दैट आपका ओवरऑल फाइनेंसेस, आपका ओवरऑल एक्सपेंसेस ऑलरेडी प्लान किया हुआ है पहले से, एंड आप कोई भी यू नो गलत एक्सपेंस, गलत uh, जगह पे बेसिकली अपना पैसा वेस्ट नहीं करना चाहते। सो आई थिंक दैट आज आप काफ़ी ज़्यादा प्लानफुली, स्ट्रैटेजी वाइज चीज़ें कर रहे हो। आज आप um, जो भी डिसीशंस ले रहे हो सोच समझ के प्लान करके ले रहे हो, एंड um, कुछ लोग आपके हेल्प करने सामने आ सकते हैं, बट ज़रूरी नहीं है आज दैट आप इन लोगों का यू नो हेल्प ले रहे हो या बिकॉज आई थिंक आप खुद में ही स्टेबल फील कर रहे हो। आप ये जो भी काम का बर्डन है आप खुद ही काफ़ी अच्छी तरीके से उस बर्डन को उतार रहे हो अपने सर से। Um, आज के दिन में success is coming. I see बहुत सारे लोग आज आपसे अट्रैक्टेड है आपके लव सिचुएशन में, या आप किसी से अट्रैक्टेड फील कर रहे हो। सो अगर आप अच्छा ड्रेस कर रहे हो, अच्छा आप दिख रहे हो, आई सी बहुत सारे लोग आपको नोटिस कर रहे हैं, बहुत सारे लोग आज आपको काइंड ऑफ आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं, आपको सोशल मीडिया पे रीच आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, या आपको लोग नोटिस कर रहे हैं, आप लोगों के नज़र में आ रहे हो, या कोई स्पेशल पर्सन है जिसके नज़र में आप आ रहे हो। I also feel here that जो लोग रिलेशनशिप में हो आज आप बहुत ही ज़्यादा हैप्पी हो, बहुत सारे कॉन्वर्सेशंस हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्टेबल हैप्पी एक, एक एनर्जी है, बहुत ही पॉजिटिव एक एनर्जी है। जो लोग एक नॉर्मल रिलेशनशिप या मैरिज में हो, आप बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हो, आप एक दूसरे के बारे में यू नो सुन रहे हो, चीज़ें शेयर कर रहे हो, इट्स वेरी नाइस। जो लोग कॉन्फ्लिक्ट uh, वगैरह में हो, प्रॉब्लम्स इश्यूज चल रहा है, आई सी आप लोगों के लिए uh, इस वक्त थोड़ा सा इम्बैलेंस है, but you guys need to hold on because इस, इस प्रॉब्लम का एक सोल्यूशन है जो सही टाइम पे आएगा। सो आप होल्ड ऑन कर सकते हो। अगर आज के डेट पे आपके मन में ये सवाल है शुड आई मूव ऑन और शुड आई वेट, मैं आपसे कहूँगी you should wait, because obviously अगर आपका सिचुएशन एकदम टॉक्सिक नहीं है then I would suggest that you wait. जिन लोगों का सिचुएशन टॉक्सिक है, आप रह नहीं सकते, आपको ऑलरेडी पता है, उन लोगों का अलग सिचुएशन है, ऑब्वियसली आपको पता है आपको क्या करना है, राइट। सो जिन लोगों का थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्टेड है, सेपरेशन है, थोड़े से पेन में हो, I can tell you that आप थोड़ा सा वेट कर सकते हो एज ऑफ नाउ।
बट मेजोरिटी लोगों के लिए आज आप पे कोई नज़र रख रहा है, आज आपको कोई स्टॉक कर रहा है सोशल मीडिया पे, आज आपके पिक्चर्स कोई देख रहा है, आज आपसे कोई बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड फील कर रहा है, आज कोई प्लान कर रहा है, स्ट्रैटेजीज बना रहा है आपसे बात करने की, आपके सामने आने की, आपसे मिलने की। सो पीठ पीछे कुछ है जो, या कोई लोग, कोई इंसान है यहाँ पे जो आपको पसंद करते हैं, चाहे आप इन्हें जानते हो चाहे आप इन्हें ना जानते हो, वो दूसरी बात है। So overall that is what I see here आज 11th February 2022 में, एंड आई होप ये आपको हेल्प करेगा। बट मैं फिर से कह दूँ, ये जनरल रीडिंग है, जितना रेजोनेट करे उतना ही लेना एंड बाकी के मैसेजेस यहीं पे छोड़ के जाना दूसरे लोगों के लिए। So God bless you, have a wonderful day ahead, goodbye and take care.